एफएनओ यानी कि फ्यूचर्स एंड options, ये कुछ ऐसे वर्ड है जो सुनते ही मैं काफी एक्साइटेड हो जाता हूं। I am very sure आपका भी एक्साइटमेंट लेवल बढ़ जाता होगा। अब आप ही के चैनल invest Aaj For Kal पे फ्यूचर्स एंड options के ऊपर हम स्टार्ट करेंगे option से। Detailed and absolutely free and open for all series आने वाली है। डिटेल्ड सीरीज है, डिटेल्ड कोर्स है। मेरा एक्साइटमेंट लेवल बहुत हाई है। I am very sure आप भी काफी एक्साइटेड होने वाले हैं। इससे पहले कि हम आज का पहला वीडियो और कंटेंट पे जाए, तीन इंपॉर्टेंट बेस रूल्स है, बेस पॉइंट्स है जिसका आप ध्यान रखिएगा इस कंप्लीट कोर्स के ड्यूरिंग। फर्स्ट, ये एक कोर्स है, एक सीरीज है। ऐसा नहीं होगा कि एक, दो या तीन वीडियो में कंप्लीट कोर्स खत्म हो जाए, नहीं हो सकता, क्योंकि ये पूरा कोर्स है, इसमें मल्टीपल सेट ऑफ वीडियोस आने वाले हैं। 10 या फिर 15 से ज्यादा वीडियोस आपको इस कंप्लीट कोर्स में मिलेंगे। पूरे कोर्स को एज अ होल देखना and as a whole apply करना जरूरी होगा। ये मत करिएगा कि हमने एक वीडियो देखा सीधा जाके कूद गए जंग लड़ने, स्टॉक मार्केट में फ्यूचर एंड options में काम करने, वो गलत बात होगी। पूरा कोर्स को देखने के बाद एक होलिस्टिक व्यू आपको मिल जाएगा, फिर आपको काफी मजा आने वाला है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये ओपन फॉर ऑल है and absolutely free of cost है। इसका मतलब ये नहीं कि क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज है। आप ना जब ये कोर्स कंप्लीट हो जाए, इस कोर्स को एक साइड रखिएगा और इसके अगेंस्ट में कोई सा भी पेड कोर्स जो आपको पसंद हो, कोई सा भी पेड कोर्स जहां पे आपको लगता हो कि यार ये तो बहुत ज्यादा वैल्यू हमें देता होगा, उससे कंपेयर कर लीजिएगा। ये जो फ्री कोर्स है आपको लगेगा कि इसमें ज्यादा वैल्यू थी, इसमें बहुत ज्यादा हमें फ्री कंटेंट मिला है और ऐसा कंटेंट मिला है जो इजी टू अप्लाई भी है और आपको ये कोर्स किसी ना किसी मुकाबले में ज्यादा बेटर दिखने वाला है। फ्री है इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि क्वालिटी के साथ एक परसेंट भी कॉम्प्रोमाइज हुआ हुआ है। And third and most important point, future and options थोड़ा सा एक डिफिकल्ट टॉपिक है। हो सकता है कि कुछ वीडियोस आपको लगे कि आनंद थोड़ा सा टेक्निकल ज्यादा हो गए। स्टार्ट तो हम बिल्कुल बेसिक से करेंगे, बहुत इजी टॉपिक्स को कवर करते हुए एक एक ब्रिक्स आपके लिए लगाते जाएंगे और अगर आप इसे एज अ कोर्स देखेंगे तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। पर कुछ वीडियोस आपके लिए थोड़ा सा ज्यादा टेक्निकल हो सकते हैं, उन्हें जरूरत पड़े ना दो बार देख लीजिएगा। पर बिलीव मी, जितना सिंपल मैं आपके लिए बना सकता था मैंने बना दिया है। इससे सिंपल कोर्स आपको नहीं मिलेगा और इससे डिटेल कोर्स आपको नहीं मिलेगा। इसीलिए अगर किसी टॉपिक में आपको कंफ्यूजन हो दो बार देख लीजिएगा उस वीडियो को, पर पूरा देखना आपके लिए कंपलसरी हो जाता है। इस बेसिक रूल्स के साथ, बेसिक एक्साइटमेंट के साथ शुरू करते हैं हम आज का पहला वीडियो जो होने वाला है options के एकदम basics के ऊपर। basics में आपको इतने क्लियर कर दूंगा कि आपको आ जाएगा बहुत ज्यादा मजा। तो चलिए शुरू करते हैं।
options नाम सुनते ही एक्साइटमेंट बढ़ जाता है, पर इसको समझना हमें जरूरी है कि option का मतलब क्या होता है। option ना तीन इंपॉर्टेंट क्राइटेरियाज होते हैं जिसके बेसिस पे एक option बनता है। फर्स्ट क्राइटेरिया होता है option is a type of derivative. अभी तक हमें option नहीं पता था, अब हमें एक नया वर्ड मिल गया जिसका नाम है डेरिवेटिव। हमें डेरिवेटिव भी नहीं पता। स्टार्ट करना पड़ेगा आपको और हमें डेरिवेटिव से कि भाई डेरिवेटिव का मतलब होता क्या है। डेरिवेटिव एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, यहां पे हम किसकी बात कर रहे हैं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की। तो ऑब्वियसली एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है जो अपनी वैल्यू किसी थर्ड प्रोडक्ट से या फिर किसी और चीज से डिराइव करके अपनी वैल्यू निकालता है। अपने आप में इसकी कोई वैल्यू नहीं है। अगर आप इंडिविजुअली इस प्रोडक्ट को ले जाके कहीं रख दे, कोई वैल्यू नहीं है, पर जो थर्ड पार्टी प्रोडक्ट है जिससे ये वैल्यू डिराइव करता है वो इसके लिए बेस प्रोडक्ट या फिर अंडरलाइंग एसेट हो जाता है। एग्जाम्पल, जब हमारे पास क्रेडिट कार्ड होता है, हमें उस क्रेडिट कार्ड को स्वाइप करने के ऊपर मिलते हैं कुछ एडिशनल पॉइंट्स जिसमें हम बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं। उस एडिशनल कैशबैक पॉइंट्स की वैल्यू तभी है जब आप क्रेडिट कार्ड को स्वाइप करेंगे। मतलब जितना आपका क्रेडिट कार्ड स्वाइप होगा, क्रेडिट कार्ड की स्वाइप की वैल्यू बढ़ेगी, उतने ही आपके इस एडिशनल कैशबैक पॉइंट की वैल्यू भी बढ़ जाएगी। तो ये जो एडिशनल कैशबैक पॉइंट हो गया, ये अपनी वैल्यू डिराइव कर रहा है क्रेडिट कार्ड से, जो जितना स्वाइप होगा उतनी इसकी वैल्यू बढ़ती जाएगी। मतलब अंडरलाइंग एसेट के बेसिस पे जिस एसेट की वैल्यू निकले उससे कहते हैं हम डेरिवेटिव। options के तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट। पहला पॉइंट, option भी अ काइंड ऑफ डेरिवेटिव है, मतलब option भी अपनी वैल्यू किसी और एसेट से, अंडरलाइंग एसेट से निकालने वाला है। हमारे केस में अंडरलाइंग एसेट क्या होगा, जब हम स्टॉक मार्केट के रेफरेंस में बात करें, या तो कोई स्टॉक हो जाएगा, नहीं तो कोई इंडेक्स हो जाएगा जैसे कि Nifty. Second important point, option आपको option देता है, कोई ऑब्लिगेशन नहीं। नाम में लिखा है आपके पास एक राइट आने वाला है, जिस राइट के बलबूते आपके पास एक option आता है। जब आपके पास option आया है, आप मालिक हो, आपकी इच्छा करे तो उस option को एक्सरसाइज करो, आपको लगे नहीं मुझे इस option को एक्सरसाइज नहीं करना, आप छोड़ भी सकते हो उस option को। आपके पास एक राइट है, कोई ऑब्लिगेशन नहीं आएगा। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, बिकॉज आपको एक राइट मिल रहा है उसके लिए आपको एक कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। जब आप एक कॉस्ट पे करोगे, उस पर्टिकुलर राइट को आप एक पर्टिकुलर टाइम होराइजन में एंजॉय कर लेते हो। इसका एक एग्जाम्पल आपको और देता हूं। सपोज करते हैं आपने कैब हायर करी है आठ सौ रुपए के अंदर दो घंटे के लिए। दो घंटे के लिए आपने उस आठ सौ रुपए को पे किया है। दो घंटे के बाद ऑल्दो आपने आठ सौ रुपए पे करे थे, पर उसकी कोई भी रेलेवेंस नहीं रह जाएगी। उसी तरीके से option भी आपने एक पर्टिकुलर टाइम के लिए बाय किया है। सपोज करते हैं आपने कुछ रुपए पे करे और option buy किया है एक महीने के लिए, तो उस एक महीने तक उस option का राइट आपको मिलेगा। एक महीने के बाद वो राइट आपका खत्म हो गया है। ये हो चुका है आपका option बहुत सिंपल लैंग्वेज में। एक डेरिवेटिव है जो आपको राइट दिलाता है, कोई ऑब्लिगेशन नहीं, एक पर्टिकुलर टाइम के लिए जिसके लिए आपको एक पर्टिकुलर कॉस्ट पे करनी होती है।
ये हो गया हमारा options. अगर हम options को डिवाइड करने की कोशिश करें तो option के निकलते हैं दो बेटे, पहला call, दूसरा put. अगर हमने एक बेटे को ढंग से समझ लिया, दूसरा बेटे से हमारी ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट दोस्ती हो जाएगी। तो हम शुरुआत करते हैं call option से। एक एक पॉइंट को बिल्कुल डिटेल में सिंपल लैंग्वेज में आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा और लाइक मुझे दे दीजिएगा ताकि मुझे पता चल जाए कि इस टाइप का डिटेल कंटेंट भी आपको पसंद आता है। पहले हम बात करते हैं call के option की। call option क्या होता है? It is a right to buy an underlying asset at a particular price which is already being paid obviously by the buyer for a particular time horizon. मतलब call option is a type of option which give you right to buy a particular asset at a particular price for a defined time period. समझ आया? इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, उसके बाद हम इसके ऊपर आएंगे। पहले एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से समझ लेते हैं। क्रिकेट मुझे बहुत पसंद है और इस कंप्लीट option की सीरीज में बार-बार क्रिकेट का रेफरेंस आता जाएगा क्योंकि क्रिकेट में ना मुझे बहुत मजा आता है। प्रैक्टिकली हम समझते हैं क्रिकेट के एग्जाम्पल से। सपोज करते हैं हार्दिक पांड्या आया है बैटिंग करने के लिए, बल्कि आपके लिए ना ये कंप्लीट एग्जाम्पल को मैं स्क्रीन पे दिखाता हूं, आ जाइए सीधा स्क्रीन के ऊपर। सो ये हम आ चुके हैं हार्दिक के एग्जाम्पल पे। क्रिकेट का परफेक्ट एग्जाम्पल है। सपोज करते हैं आपकी और हमारी हार्दिक के रिलेटेड एक शर्त लग जाए। शर्त क्या है? क्या हार्दिक 50 रन से ऊपर बनाएगा या फिर 50 रन से ऊपर नहीं बनाएगा? मुझे लगता है कि यार हार्दिक कितने भी बना ले 50 से ऊपर तो नहीं बना पाएगा, और आपको लगता है कि नहीं यार हार्दिक तो 50 रन से ऊपर बनाएगा ही बनाएगा, ये तो पक्का श्योर है। तो आप मुझसे क्या करोगे? आप मुझसे हार्दिक का एक call option buy करोगे, क्योंकि आपको लगता है कि 50 रन से ऊपर बनाएगा, तो आपने 50 के ऊपर का call option buy कर लिया। ये बाय करने के लिए ऑब्वियसली आपको मुझे कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। सपोज करते हैं 10 रुपीज आपने मुझे पे करे, आपने मुझे 10 रुपीज पे करे और कहा कि हार्दिक 50 रन से ऊपर जितने भी रन बनाएगा हर एक रन के लिए अनंत तुम हमें 1 रुपीज पे करोगे। ठीक है, ये हो गया है आपका call option जो आपने मुझसे बाय कर लिया है। मुझे लगता है कि यार हार्दिक कितने रन बना ले, 50 से ऊपर तो बना ही नहीं पाएगा, कितने ही बना ले 50 से ऊपर नहीं बना पाएगा, तो ये जो 10 रुपए है वो मेरी इनकम हो चुकी होगी। अब केसेस क्या हो सकते हैं हमारे सामने, उसको देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये केस आता है कि हार्दिक ने 50 से कम रन बनाए, फॉर एग्जाम्पल 45 रन बनाए, 35, 30, कुत्ते भी रन हो सकते हैं पर वो 50 से कम है, तो अनंत की इनकम हो चुकी है 10 रुपीज जो आपने मुझे पे कर दी, और आपकी, आपको मैं डाल देता हूं वाई से, आपकी यानी कि यू की इनकम हो गई है माइनस टेन रुपीज जो इसका प्रीमियम था जो पे करना पड़ गया, उसके अगेंस्ट में आपको कुछ भी नहीं मिला। ये हमारी बात हुई थी इस पर्टिकुलर मैच के लिए।
इस पर्टिकुलर मैच में जो अभी चल रहा है, हार्दिक अगर 50 रन से ऊपर जितने भी रन बनाता, हर एक रन के लिए मुझे आपको एक रुपए पे करने पड़ते। सपोज करते हैं हार्दिक ने एग्जैक्टली 50 रन बनाए, तो क्या हुआ, मेरी इनकम दस रुपए हो गई जो आपने मुझे प्रीमियम पे किया था। आपकी क्या कोई इनकम होगी? नहीं, आपकी वही दस रुपए कॉस्टिंग हो गई, बिकॉज जितने रन ये 50 के ऊपर बनाता, हर एक रन के लिए मुझे आपको एक रुपए पे करना पड़ा था। एग्जैक्टली इसने 50 रन बनाए तो मुझे आपको कुछ भी पे नहीं करना पड़ रहा। सपोज करते हैं हार्दिक ने बनाए 55 रन, तो मेरे लिए क्या होगा, दस रुपए तो जो प्रीमियम मिला वो मेरी इनकम हो गई, माइनस पांच रुपए मुझे आपको पे करने पड़ेंगे। 50 के ऊपर इसने पांच रन बनाए हैं, उसके मुझे पांच रुपए पे करने पड़ेंगे, तो इन दी एंड मेरी पांच रुपए इनकम हो चुकी है। आपकी बात करें तो आपने दस रुपए तो कॉस्टिंग दे दी थी, पर पांच रुपए आपको और मिल जाएंगे बिकॉज 55 रन हार्दिक ने बना ली है, आपके लिए पांच रुपए की कॉस्टिंग आ चुकी है। अगर हार्दिक एग्जैक्टली 60 रन बनाए तो क्या हुआ, मेरे लिए सबसे पहले दस रुपए की इनकम जो प्रीमियम था, दस रुपए की कॉस्टिंग बिकॉज 50 के ऊपर हार्दिक ने दस रन बना दी है, तो मुझे एज पर रूल आपको दस रुपए पे करने पड़ेंगे, तो मेरे लिए जीरो। आपकी बात करें तो आपको सबसे पहले दस रुपए प्रीमियम की कॉस्टिंग और दस रुपए ही इनकम, तो आपके लिए भी जीरो हो गया। सपोज करते हैं हार्दिक पांड्या ने सौ रन बना दिए, फिर क्या होगा, मेरी इनकम तो सिर्फ वो दस रुपए थी जो प्रीमियम थी, उसके अगेंस्ट में मुझे आपको पचास रुपए एडिशनल पे करने पड़ेंगे, मतलब फोर्टी रुपीज की मेरी कॉस्टिंग आ गई है। आपकी बात करें तो दस रुपए का प्रीमियम था, पचास रुपए आपकी इनकम, आपके लिए चालीस रुपए का गेन हो गया है। समझ गए आप, ये आपने बाय किया है call option हार्दिक पांड्या के पचास रन से ज्यादा बनाने का इस पर्टिकुलर मैच पे। अब मुद्दे की बात ये आती है कि ये जो प्रीमियम है जो आपने मुझे पे किया है, क्या ये फिक्स रहेगा या ये फ्लक्चुएट होता रहेगा? ऑब्वियसली ये प्रीमियम भी फ्लक्चुएट होगा। सपोज करते हैं हार्दिक पांड्या आया, आते ही उसने पहली दो बॉल पे चौके और चौके मार दिए, तो ऑब्वियसली इसका प्रीमियम बढ़ जाएगा बिकॉज चांसेस कि हार्दिक पांड्या पचास रन बना पाएगा वो बढ़ जाएंगे बिकॉज हार्दिक पांड्या एकदम फॉर्म में चल रहा है। इसी के अगेंस्ट में सपोज करते हैं हार्दिक पांड्या आता है, पहली दो बॉल पे ही एक तो जीरो तो रहता ही है, एज करते करते बच जाता है या फिर जस्ट कैच ड्रॉप हो जाता है। मतलब हमें लगता है कि हार्दिक पांड्या ढंग से खेल नहीं पा रहा आज, थोड़ा सा आज चौपी हो रखा है, तो इसका प्रीमियम ऑब्वियसली कम हो जाएगा बिकॉज चांसेस कि हार्दिक पांड्या पचास रन बना पाएगा कम हो जाएगा। उसी के साथ साथ सपोज करते हैं कि ऑलरेडी 40 ओवर्स खत्म हो चुके हैं 50 ओवर्स के मैच में, फिर आया है हार्दिक पांड्या बैटिंग करने, उसके बाद सिर्फ 10 ओवर बचे हैं, क्योंकि सिर्फ 10 ओवर बचे हैं और टाइम होराइजन बहुत कम हो गया है, ऑब्वियसली प्रीमियम कम हो जाएगा बिकॉज चांसेस कि हार्दिक पांड्या 50 रन बना पाएगा रिड्यूस हो गया है। इसी के अगेंस्ट में सपोज करते हैं हार्दिक पांड्या बैटिंग करने आ गया बीसवें ओवर में ही, चांसेस कि हार्दिक पांड्या 50 रन बना पाएगा वो बढ़ जाएगा। तो इन सब सिचुएशन के बेसिस पे जो ये प्रीमियम है, जो अभी हमने हमारे केस में दस रुपए लिया है, वो हमेशा फ्लक्चुएट होता रहेगा। ये हो गया है perfect example of call option कि आपने हार्दिक पांड्या के 50 रन से ऊपर बनाने का call option buy कर लिया। अब चलते हैं रियल लाइफ के एग्जाम्पल के ऊपर। सो एग्जाम्पल की बात करते हैं, हमने एग्जाम्पल लिया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई का। इसका अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है पांच सौ रुपए के आसपास का। ये वीडियो मैं बना रहा हूं जुलाई 2022 के बिल्कुल एंड में। ये जो मेरा options की मैंने डेटा लिया है, ये लिया है अगस्त 2022 का। रियल डेटा है, एग्जैक्ट डेटा आपके सामने प्रेजेंट किया है। सपोज करते हैं कि आपको लगता है कि एसबीआई का प्राइस बढ़ना चाहिए, आपको लगता है बढ़ते बढ़ते ना अगस्त के मंथ में ये तो 600, 700, 800 कहीं पे भी पहुंच सकता है, ऐसा ना हो कि मैं बाद में फंस जाऊं। तो आप क्या करेंगे, आपने यहां पे सपोज करते हैं फाइव थर्टी रुपीज का एसबीआई का call option buy कर लिया, जिसके लिए आपको दस रुपए पे करने पड़े। अब क्या होगा, सपोज करते हैं आपने इसे बाय कर लिया है। अब ना आपने अपनी buying कॉस्ट की आपको एसबीआई फाइव थर्टी रुपीज में मिल जाएगा, ये फिक्स कर लिया है। सपोज करते हैं प्राइस एंड में रहता है छह सौ रुपए का, आप जाओगे ऑप्शन सेलर के पास जिसने आपको call option सेल किया है कि भैया तूने मुझे call option सेल किया था, तूने मुझे दिया था right to buy SBI at five thirty rupees, चल मुझे फाइव थर्टी रुपीज में एसबीआई दे, तो वो आपको फाइव थर्टी रुपीज में एसबीआई दे देगा। अगर रियल लाइफ एग्जांपल की बात करें तो यहां पे क्या-क्या सिचुएशन आ सकती है उसे भी देख लेते हैं। आपने फाइव थर्टी रुपीज का call option buy किया है एसबीआई का, आपको लगता है कि एसबीआई का प्राइस बढ़ने वाला है इसलिए आपने call option buy किया है। अगर आपको लगता है कि एसबीआई का प्राइस टूटने वाला है तो ऑब्वियसली आप call option buy नहीं करते, आप कुछ और बाय करते जिसे हम आने वाले समय पे इसी वीडियो में कंसिडर करेंगे। सपोज करते हैं एसबीआई का प्राइस आ जाता है फाइव हंड्रेड रुपीज आपके लिए, मतलब अगर हमने अभी इस call को बाय किया है तो हमारे लिए क्या हुआ, कुछ नहीं, दस रुपए की कॉस्टिंग आ गई जो हमने प्रीमियम पे किया था। अगर ये प्राइस रह जाता है सपोज करते हैं फाइव ट्वेंटी रुपीज, तब वही दस रुपए की हमारी कॉस्टिंग आ गई और जिसने हमें सेल किया था ये option उसके लिए दस रुपए की इनकम हो चुकी है। अगर फाइव थर्टी रुपीज रह जाता है तो अगेन मुझे मिलना था एक रुपया जब इस कंप्लीट एसबीआई का प्राइस फाइव थर्टी के ऊपर जाता। सपोज करते हैं फाइव फोर्टी जाता तो मुझे दस रुपए मिलते, फाइव थर्टी पे कुछ भी नहीं मिलेगा। अब सपोज करते हैं प्राइस रही फाइव फोर्टी रुपीज, तो मुझे सबसे पहले प्रीमियम दस रुपए का पे करना पड़ा जो मेरी फिक्स्ड कॉस्ट है। ये मेरे लिए as an option buyer fixed cost है। ऑप्शन सेलर के लिए ये फिक्स्ड इनकम है।
प्लस बिकॉज़ दस रुपए बढ़ गया है तो दस रुपए मेरी इनकम प्राइस हो गया मेरे लिए एंड कॉस्टिंग जीरो, ना मुझे इस ट्रेड में कोई फायदा हुआ ना कोई लॉस हुआ। अब सपोज करते हैं प्राइस पहुंच गया छह सौ रुपए, मैं जाऊंगा एक call option सेलर, तूने मुझे कहा था कि तू मुझे फाइव थर्टी रुपीज में call option बेच दिया है और तू अब मुझे एसबीआई फाइव थर्टी रुपीज में देने के लिए लायबल है। वो कहेगा हाँ जी साहब ले जाओ आप फाइव थर्टी रुपीज में, आपने फाइव थर्टी रुपीज में परचेज किया पर मार्केट में बिक रहा है सिक्स हंड्रेड रुपीज का, मतलब आप चाहो तो इमीडिएटली फाइव थर्टी रुपीज में परचेज कर लिया, सिक्स हंड्रेड में बेच दिया, सेवेंटी रुपीज का आपका प्रॉफिट है, माइनस टेन रुपीज जो हमारी कॉस्टिंग थी। कॉस्टिंग क्यों थी? क्योंकि हमने इस राइट को परचेज करने के लिए एक प्राइस पे किया था जो था टेन रुपीज। नेट इनकम मेरी सिक्सटी रुपीज हो चुकी है। जिसने मुझे सेल किया होगा जो मेरी इनकम है ऑब्वियसली वो उसकी कॉस्ट हो गई। ये आप सीधा सीधा मार्क कर सकते हो, बाकी आप खुद कैलकुलेट करने के लिए आप सक्षम हैं, आप खुद कैलकुलेट करके आराम से पता लगा सकते हो। इस तरीके से हो गया है ये call option. यहां पे आपके पास दो option होता है, आप बायर भी बन सकते हो, सेलर भी बन सकते हो। बायर बनते हो जब आपको लगता है कि भाई call का प्राइस बढ़ने वाला है तो आपने इसको आराम से बाय कर लिया है। हमेशा options में काम होता है लॉट्स में, मतलब ऐसा नहीं होता कि आप एक शेयर बोलो कि बस एक शेयर का मैंने कर लिया, आपको लॉट्स में काम करना पड़ेगा। हर एक शेयर का अलग टाइप का लॉट होता है। फॉर एग्जाम्पल एसबीआई का 1500 लॉट का एक call option आपको बाय करने का option मिलता है। मतलब जब आपको फाइव थर्टी रुपीज में इस call option को बाय करने का राइट चाहिए तो जब आप इस राइट को परचेस करते हो आप एक शेयर बाय करने का राइट नहीं परचेस करते, सीधा आप 1500 शेयर्स या फिर उसके मल्टीपल, मतलब आपने दो लॉट में काम कर दिया तो 3000 शेयर्स हो गए, उस मल्टीपल में आपको काम करना पड़ता है, ये ध्यान रखिएगा। सो ये हो गया है हमारे लिए call option. Right to buy a particular stock at a particular price. अभी हम स्टॉक की बात कर रहे हैं इसलिए हमने स्टॉक का नाम ले लिया, वरना होता है right to buy an underlying asset at a particular price for a particular time horizon. हमारे केस में हमने एसबीआई का अगस्त का call को बाय किया था, तो पूरे अगस्त मंथ की एक्सपायरी तक हमारे पास ये राइट आ चुका है। सेकंड समझ लेते हैं हम put क्या होता है, उसके बाद इस कंप्लीट वीडियो को कंक्लूड करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में आपको डीमैट अकाउंट ओपन लिंक्स मिल जाएंगे। Invest Aaj For Kal की मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं करी, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And open for all absolutely free Telegram channel जिसका नाम है invest Aaj For Kal. दो लाख से ज्यादा लोग जुड़ चुके हैं इस ओरिजिनल चैनल पे। अगर इसका पार्ट नहीं बने हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इन तीनों लिंक्स को यूज करना मत भूलिएगा। अब हम चलते हैं put option पे। लाइक आई होप आपने कर दिया होगा। मिनिमम मुझे टेन थाउजेंड लाइक इस वीडियो में बनते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगाए इस वीडियो को बनाने के लिए।
put option होता है right to sell a particular security at a particular price for a particular defined time horizon. एक पर्टिकुलर टाइम के लिए आपको एक ऐसा राइट मिल जाता है कि आप एक पर्टिकुलर स्टॉक को बेच सकते हो एक पर्टिकुलर प्राइस में, चाहे मार्केट में कोई भी प्राइस क्यों ना चल रहा हो। वापस से चलते हैं स्क्रीन पे और एसबीआई के एग्जाम्पल से ही समझ लेते हैं। सो ये सेकेंड एग्जाम्पल भी हमारे पास एसबीआई का है। अब मैं put option क्यों बाय करूंगा? बिकॉज या तो मेरे पास ऑलरेडी स्टॉक पड़ा है, मुझे यह डर है कि अगर मार्केट कभी क्रैश हो गया और एसबीआई का प्राइस टूट गया तो भाई मुझे मेजर लॉस हो जाएगा। तो अभी अगर मैं 480 रुपीस का एसबीआई का put बाय करता हूं तो उसके लिए मुझे 10 रुपए देने पड़ते हैं। अब चाहे एसबीआई का प्राइस मार्केट में 480 चल रहा हो, 420 चल रहा हो, 300 चल रहा हो, 100 रुपीस चल रहा हो, मैंने तो ये put option buy कर लिया है, तो मेरे पास एक राइट आ चुका है to sell SBI at 480 rupees irrespective of market price. अब अगर मैंने ये put option buy किया है तो मेरे लिए क्या-क्या सिचुएशन हो सकती है। पहली सिचुएशन, सपोज करते हैं एसबीआई का प्राइस मार्केट में चलता है 500 रुपीस, कुछ नहीं, मुझे 10 रुपए की कॉस्टिंग आ गई क्योंकि एसबीआई 480 पे आया ही नहीं, तो ऑब्वियसली अगर मुझे बेचना हुआ तो मैं किसी को 480 पे क्यों बेचूंगा, मैं सीधा मार्केट में 500 में बेच दूंगा, मेरा काम हो जाएगा। अगर एसबीआई का प्राइस चलता है 480, तब मुझे ऑब्वियसली 10 रुपए की कॉस्टिंग आ चुकी है। अब चाहे मैं जिससे मैंने ये put option buy किया है उसे एसबीआई सेल करूं या मार्केट में सेल करूं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो सीधा सीधा 10 रुपए की मेरी कॉस्टिंग हो चुकी है। सपोज करते हैं एसबीआई का प्राइस टूटते टूटते 470 रह गया, 10 रुपए की मेरी कॉस्टिंग, पर मैं कहूंगा ए put सेलर, तूने मुझे कहा था कि तू मुझे put बेच दिया है और मेरे पास एक राइट है कि मैं तुझे एसबीआई 480 में बेच सकूं, चल खरीद मेरे एसबीआई 480 में। वो कहेगा हाँ जी साहब, लाओ लाओ मुझे एसबीआई दो, मैं आपको 480 रुपीस देता हूं। आप उसे एसबीआई देंगे और वो आपको 480 रुपीस में सेल करने का राइट दे चुका है। आपको सीधा फायदा हो जाएगा 10 रुपीस का, zero profit zero loss. Suppose करते हैं इस सिचुएशन में आपके पास ऑलरेडी स्टॉक नहीं है पर आपके पास 480 रुपीस में सेल करने का राइट है, तो आप क्या करोगे? आप मार्केट से 470 रुपीस में परचेस कर दोगे और इमीडिएटली उसे सेल कर दोगे, 10 रुपये का आपका प्रॉफिट हो चुका है। समझा समझा समझा, आई होप सर समझ गया होगा आपको सर मैडम। नेक्स्ट, सपोज करते हैं प्राइस रह गया है 460 या 450 रह गया है फॉर एग्जाम्पल, तो मुझे क्या होगा? मैं कहूंगा ए put सेलर, चल तू मुझे सेल करने का राइट दिया था, ये ले एसबीआई 480 रुपीस के भाव पे, तो मुझे सीधा सीधा 30 रुपीस का फायदा हो जाएगा, 10 रुपए की कॉस्टिंग, 20 रुपए का फायदा। सपोज करते हैं एसबीआई का प्राइस रह गया 300 रुपीस, पर अभी भी मैं उसे 480 रुपीस में सेल कर सकता हूं, सीधा सीधा मुझे 180 रुपीस का फायदा, 10 रुपए की कॉस्टिंग, 170 रुपीस का मुझे प्रॉफिट हो चुका है। ये हो गया आपका put का एग्जाम्पल।
put आपको सेल करने का राइट दिलवाता है, call आपको बाय करने का राइट दिलवाता है। ये आपका पहला वीडियो options का कंप्लीट हो चुका है। बेसिक में आपको options पता होने चाहिए इस वीडियो के बाद, डेरिवेटिव्स पता होने चाहिए, call option क्या होता है, put option क्या होता है, क्रिकेट के एग्जाम्पल्स के साथ ये आपको क्लियर कट सिंपल लैंग्वेज में पता हो गया है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा। जैसे ही इस वीडियो पे एक लाख से ज्यादा व्यूज आते हैं, चाहे आप उस व्यूज को ना मुझे एक दिन में दे दीजिएगा, इमीडिएटली आपको इस सीरीज का सेकेंड वीडियो मिल जाएगा। हैप्पी लर्निंग, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है and I will see you very soon.